हेलो एवरीबॉडी, मैं मुकुंद आप सबका स्वागत करता हूं हमारे PSRM STUDIES channel में। आज हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ के economics से पहला चैप्टर development. देखिए, development ये वर्ड हम लोग अपने डेली लाइफ में कई बार सुने हैं और इसका मतलब भी हम लोग काफ़ी हद तक अच्छे से सेंस कर पाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमें क्लियरली कहा जाए कि development होता क्या है तो थोड़ा सा कंफ्यूज आप लोग हो सकते हैं, क्योंकि डेवलप हम लोग इस चैप्टर में, अपने पहले चैप्टर में इस वर्ड को काफ़ी अच्छे से समझेंगे कि development होते क्या है। बेसिकली हम लोगों का जो पहला सेंस आता है, जैसे ही हम लोग development या विकास की बात करते हैं तो कहीं ना कहीं जो पहला सेंस आता है ना, वो ये आता है कि पैसा कमाना, पैसा ज़्यादा होना, ठीक है ना, रिचनेस ये कह सकते हैं आप। तो ये वेल्थ होना, ये हमारे लिए development है। एक कॉमनली एक कॉमन आदमी से आप पूछिएगा कि development क्या है, तो उसका पहला रिप्लाई यही आएगा कि ज़्यादा पैसा होना, वही development है। लेकिन हम लोग जो इस चैप्टर में देखने वाले हैं वो ये देखने वाले हैं कि सिर्फ पैसा ही development नहीं है, बल्कि इनकम के अलावे और बहुत सारे फैक्टर्स हैं और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम development में इंक्लूड करते हैं, ठीक है। development या विकास, हम लोग विक-, विकास वर्ड बहुत बार आजकल सुनते हैं न्यूज़ में। पॉलिटिकल पार्टीज एक दूसरे को जब टारगेट करती हैं तो वो ऐसे वर्ड यूज करती है कि विकास हो रहा है, विकास नहीं हो रहा है, ऐसे हम लोग सुन रहे हैं आजकल। तो जब हम development की बात करते हैं तो देखिए, development ना एक कॉम्प्लेक्स आइडिया, एक जटिल विचार है, इसमें बहुत सारी चीज़ों को लेके चलना पड़ रहा है। हम लोग इस चैप्टर में यही करने वाले हैं कि अलग-अलग जो विचार हैं, अलग-अलग जो फैक्टर्स हैं, उनको कॉमन तरीके से लेके चलेंगे। development का एक कॉमन मीनिंग खोजने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हाँ, देखिए, आज हम देखते हैं सोसाइटी में, ठीक है, तो हर आदमी के अलग-अलग इनकम है, अलग-अलग उसका लाइफ स्टाइल है, अलग-अलग एम्बिशन है, ठीक। सोसाइटी में अलग-अलग तरह के लोग हैं, डिफरेंट पीपल है, ठीक है ना। इनके अलग-अलग एम्बिशंस हैं। एम्बिशन यानी अपने ज़िंदगी में ये क्या करना चाहते हैं, क्या हासिल करना चाहते हैं, इनकी अलग इच्छा है, ठीक है। अब अलग-अलग इच्छा है, अलग-अलग गोल्स हैं जो उसको वो हासिल करना चाहते हैं। वही अगर आप एक नेशन के तौर पे देखिए, ठीक है, तो एक नेशन के भी अपने गोल्स हैं, वो उस गोल को अचीव करना चाहते हैं। हम लोग इस चैप्टर में यही देखने वाले हैं कि ये जो development है, इसको हम एक इंडिविजुअल के इंडिविजुअल के लेवल से समझेंगे और एक नेशन के लेवल से समझेंगे, ठीक है। और ऐसे कॉमन एट्रीब्यूट्स खोजेंगे, ऐसे कॉमन कंडीशन देखेंगे जो development में शामिल होते हैं, जिसको हम लोग development कहते हैं, ठीक है। So development for an individual, development for a nation. देखिए, अगर हम development को डिफाइन करने की बात करें, बिल्कुल सिंपल वर्ड में development को समझे, an all round growth, an all round growth और एडवांसमेंट और बेटरमेंट। एडवांसमेंट का मतलब क्या हुआ? आगे बढ़ना, तरक्की करना। तो जब आप, आपका जो प्रेजेंट स्टैंडर्ड है, जहां आप प्रेजेंट हैं, वहीं से आप आगे बढ़ेंगे, एडवांस करेंगे, ठीक है ना। जैसे अभी जो प्रेजेंट इनकम है वो ज़्यादा हो जाए, अभी जो लिविंग स्टैंडर्ड है वो ज़्यादा हो जाए, अभी जो सोशल स्टेटस है वो ज़्यादा हो जाए, तो आपका जो प्रेजेंट स्टेटस है उसमें हर तरीके से पॉजिटिव चेंज आना, ठीक है, या एडवांसमेंट होना हर तरीके से। यहाँ पे ये जो एडवांसमेंट है ये डिफरेंट लेवल पे हो सकते हैं, ठीक है। वो सारे लेवल को हम लोग एक सेट के तौर पे कलेक्टिवली लेंगे तो वो development कहलाता है। अगर development को आप डिफाइन करने की बात करते हैं तो हम यहाँ पे कैम्ब्रिज डिक्शनरी का डेफिनेशन ले सकते हैं। कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने development को डिफाइन किया है, the process in which someone और something grows और change and becomes more advanced. Cambridge University क्या कह रही है इसको? The process in which something और समवन, इन विच समथिंग और समवन, ठीक है, the process in which something और समवन ग्रोज और change and becomes more advance, यानी जितने वो अभी हैं, अभी जो उनका लेवल है उससे वो ज़्यादा एडवांस्ड होते हैं। क्लियर है, बात समझ में आ रही है ना? वैसे ही अगर आप इसको और तरीके से लेंगे तो आप सिंपली समझ सकते हैं कि जो प्रेजेंट कंडीशन है उसमें इम्प्रूवमेंट करना, चाहे वो एक इंडिविजुअल, एक इंडिविजुअल का जो प्रेजेंट सिचुएशन है या एक नेशन का जो प्रेजेंट सिचुएशन है। जैसे हम इंडिया की बात कर रहे हैं तो अभी इंडिया की जो प्रेजेंट सिचुएशन है वो सिचुएशन और बेटर हो, इकोनॉमिकली, पॉलिटिकली, सोशली, ठीक है। एक इंडिविजुअल का जो प्रेजेंट पॉलिट-, प्रेजेंट सोशल कंडीशन है, इकोनॉमिक कंडीशन है, ठीक है, उसमें इम्प्रूवमेंट होना क्या कहलाएगा? development कहलाएगा, ठीक है। कई बार हमें ना कन्फ्यूजन होता है दो, ये देखिए development और ग्रोथ वर्ड, कई बार इसमें हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, दोनों को एक ही समझ लेते हैं, ग्रोथ एंड development. तो थोड़ा सा इसको अभी क्लियर कर लेते हैं। वैसे हमारे टेक्स्ट बुक में ये क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है, बट हम लोग सेंस को थोड़ा सा क्लियर करने के लिए अभी कर लेते हैं। जब हम बात करते हैं ना ग्रोथ की, तो ग्रोथ का मतलब होता है बढ़ना। हम वहाँ पे जब ग्रोथ वर्ड यूज करेंगे तो हमारा सेंस क्या होता है, किसी एक फील्ड में आप इंक्रीज कर रहे हैं, बात समझ में आ रही है? जबकि हम development की बात करते हैं तो development क्या होगा? ग्रोथ ना किसी सिंगल इंक्रीज की बात कर रहा है, जबकि development क्या होगा कि आप अलग-अलग फील्ड में ग्रोथ कर रहे हैं, ठीक है। जैसे हम एक स्टूडेंट के हैसियत से देखते हैं, एक स्टूडेंट का एग्जांपल लेते हैं। एक स्टूडेंट अगर स्टडी में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, उसके मार्क्स काफ़ी इंप्रूव हो रहे हैं, ठीक है ना, मार्क्स उसके बढ़ गए, पिछले एग्जाम में आए थे उसके 85%, अब उसके 90% आ रहे हैं, तो वहाँ पे उसके अंदर हम एकेडमिक ग्रोथ देख रहे हैं, ठीक है। लेकिन वही स्टूडेंट जब एकेडमी के साथ साथ, स्टडी के साथ साथ स्पोर्ट्स में भी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है, डिसिप्लिन्ड भी है, ओके, अपने दोस्तों में वो अच्छा फ्रेंडली भी है, घमंड भी उसके अंदर नहीं है, ठीक है, और भी फंक्शन जैसे स्कूल के और जो एक्टिविटीज़ होते हैं, डिबेट हो गए, कल्चरल एक्टिविटीज़ हो गया, उनमें भी पार्टिसिपेट करते हैं, तो वो देखिए तो हर फील्ड में वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ठीक है। अगर हम सिर्फ एकेडमी की बात करें तो वो ग्रोथ है, अगर हम उसके हर फील्ड में उसके बेटरमेंट को देखें तो वो development है। तो आप ये देख सकते हैं कि development जो है थोड़ा ग्रोथ से एक वाइड सेंस में आता है, ग्रोथ से एक वाइडर कॉन्सेप्ट है development, ठीक है। ग्रोथ एक लिमिटेड सेंस में लेंगे और development जब हम लेंगे तो एक ब्रॉड सेंस में लेंगे। क्लियर है ना? आप देख सकते हैं कि ग्रोथ जो है ना वो क्या कर रहा है, ग्रोथ क्या हो रहा है, ग्रोथ हमारा लिमिटेड सेंस, सेंस को दिखा रहा है और development एक वाइड सेंस को दिखा, दिखा रहा है। ग्रोथ क्या है ना, ये एक क्वांटिटे-, क्वांटिटेटिव मेजर है, ठीक है। ग्रोथ क्या है, क्वांटिटेटिव मेजर है, यानी ये नंबर या न्यूमेरिकली चेंज को फोकस करता है, न्यूमेरिकल इसका फी-, आप देखेंगे। जबकि development क्या है, ये क्वालिटेटिव है। क्वालिटेटिव कहने का मतलब क्या है कि ये क्वालिटी पे फोकस करता है। बात समझ में आ रही है? हम लोगों ने अभी एग्जाम्पल लिया ना कि एक स्टूडेंट के मार्क्स बढ़ गए, एकेडमिक स्टडी में उसने मेहनत की, उसके मार्क्स बढ़ गए, ठीक है, वो क्वांटिटी ही तो शो कर रहा है ना। और यहाँ हमने क्या बात की, वो कैरेक्टर का अच्छा है, आर्ट एंड कल्चर में परफॉर्म कर रहे हैं, स्पोर्ट्स में परफॉर्म कर रहे हैं, अपने दोस्तों के साथ मिल के रह रहे हैं, सबसे मतलब पीसफुली रह रहे हैं, अब क्लास में अच्छा उसका प्रेजेंस है, अच्छा एटीट्यूड है, तो वो उसकी क्वालिटी को शो कर रहा है ना। तो जब क्वालिटी को शो करते हैं, development क्या करता है, क्वालिटी को शो करता है, क्वालिटी को रिप्रेजेंट करता है। जबकि ग्रोथ किस चीज़ को कर रहा है, क्वालि-, क्वांटिटी को कर रहा है। एक शहर का एग्जाम्पल लेके देखिए कि एक शहर है, पिछले साल उसका पॉपुलेशन 10,000 था, इस बार बढ़ के 20,000 हो गया, तो ये पॉपुलेशन ग्रोथ हुआ है, पॉपुलेशन development इसको नहीं कहेंगे, ठीक है ना। नंबर में न्यूमेरिक ग्रोथ आप देख रहे हैं ना। अगर वही हम बात करें फीचर्स की, तो हम क्या देखते हैं कि उस शहर में इस पॉपुलेशन के जो फैसिलिटी है, हेल्थ फैसिलिटी, इस पॉपुलेशन के लिए स्कूल्स, पार्क, पुलिस सिक्योरिटी, ठीक है, ये सारे इसका यहाँ का सैनिटेशन सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम, तो ये जो फैसिलिटी है ये अच्छी है या नहीं है। अगर ये अच्छी है, ये सारी फैसिलिटीज, ये देखिए ये यहाँ की शहर की क्वालिटी को बता रहे हैं ना, तो अगर ये बढ़िया है तो ये शहर का development कहलाएगा, ठीक है ना। ओवरऑल development, ये development हुआ और ये ग्रोथ हुआ। तो बात समझ में आ रही है कि ग्रोथ क्या है, क्वांटिटी को फोकस करता है, development क्वालिटी को फोकस करता है। ग्रोथ एक लिमिटेड सेंस में लेते हैं, development एक ब्रॉड सेंस में लेते हैं, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अपने चैप्टर में। ये हमें हमारे टेक्स्ट बुक में इंक्लूड नहीं है, लेकिन हम लोगों ने एक समझ के लिए इसको अभी क्लियर कर लिया कि growth and development are two different ideas, okay. अब देखिए development का मतलब हम लोग समझ रहे हैं कि डिफरेंट फील्ड में आगे बढ़ना। development को हमने क्या कहा है, an all round growth, clear है। अब देखिए ये जो आप development कह रहे हैं ये एक ना क्या है, इसके फीचर्स की बात करते हैं तो ये दिखाई दे रहा है कि ये कोई सेट रूल नहीं है, इसका एक कॉम्प्लेक्स आइडिया है। बात समझ में आ रही है ना कि development is a complex idea. Second आप क्या देखते हैं कि development जो है ना ये एक सेट आइडिया नहीं है, जो मेरे लिए development है वो किसी और के लिए development नहीं हो सकता है। So different people have, different people have different development goals, different development goals, okay. यानी जो देखिए कि जो आपके लिए development, आपने जो गोल डिसाइड किए हैं कि उस गोल को अचीव करना आपके लिए development है, हो सकता है वो किसी और के लिए वो गोल नहीं है, वो मायने नहीं रखते हो। आपके टेक्स्ट बुक में ना एक टेबल दिया गया है, आप पेज नंबर देखेंगे 4 पे आप एक पेज नंबर देख सकते हैं, टेबल 1.1 आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे आप देखिएगा तो development goals of different categories of a person, यहाँ अलग-अलग कैटेगरी के लोग हैं, उनके एम्बिशन को, उनके गोल्स को दिखाया गया है, ठीक है। तो इस टेबल के मदद से आप समझ सकते हैं कि development के मायने, development के मीनिंग वेरी करते हैं, चेंज होते हैं लोगों के हिसाब से, ठीक है। जैसे यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया है ना, लैंडलेस रूरल लेबरल्स, एक गांव का किसान, जिस एक गांव का किसान भूमिहीन मजदूर, उसके लिए क्या सपना होगा, उसके लिए development गोल क्या हो सकते हैं कि उसके पास एक ज़मीन का टुकड़ा हो, वो मजदूरी कर रहा है तो उसको बेहतर मजदूरी मिले, उसके बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ने जा सके, यही सब होंगे उसके लिए, ठीक है। उसको सोसाइटी में जो एक रिस्पेक्ट मिले, सोशल डिस्क्रिमिनेशन उसको फेस नहीं करना पड़े। वही आप एक किसान लीजिए पंजाब से जो काफ़ी अमीर होते हैं, उनका क्या एम्बिशन हो सकता है। देखिए पंजाब के किसान में वो खुद से तो खेती में करते नहीं है काम, बाहर के मजदूरों से काम लेते हैं, तो वो तो ये चाहेंगे कि जो उनको मजदूर चाहिए खेती में वो काफ़ी कम दाम पे मजदूर मिल जाए। वहाँ जो प्रोडक्शन होता है वो प्रोडक्शन क्या हो, गवर्नमेंट ज़्यादा दाम पे खरीदे, मंडी में वो अपने अनाज को प्रॉफिट में बेच सके, यही चीज़ होगा। अपने खेतों से अनाज मंडी तक लाने के लिए अच्छे रोड्स हो, फैसिलिटीज हो, गवर्नमेंट की तरफ से उनको खेती में मदद मिले, ठीक है। और आप देखिएगा तो पंजाब में, पंजाब में ना बाहर जाने का क्रेज़ बहुत ज़्यादा है, इंडिया से बाहर दूसरे कंट्री में जाना बहुत कॉमन है। जैसे आप यूपी या बिहार से देखते हैं ना कि हर फैमिली से एक या दो लोग बाहर होते हैं, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, वैसे ही पंजाब के हर फैमिली से आपको लगभग मिलेंगे कि लोग बाहर जाते हैं। तो वहाँ पे ये कह सकते हैं कि पंजाब के एक किसान के लिए एक एम्बिशन ये होगा कि उनके बच्चे यूके, कनाडा, ब्रिटेन, अमेरिका बाहर पढ़ाई करें, ठीक है। मजदूर उनको बिहार से, यूपी से सस्ते मजदूर मिले खेती के लिए, उनके प्रोडक्शन पे गवर्नमेंट की तरफ से अच्छे दाम मिले। वैसे ही और भी दिए हुए हैं, तो आप इन टेबल को देख के अपने हिसाब से इनके गोल्स आप डिसाइड कर सकते हैं। हमें ये समझना है कि different persons have different development goals, clear है ना। उसके बाद एक चीज़ हमें और देखना है कि people may have, people may have opposite different, opposite development goals या opposite goals of development. Opposite goals of development कहने का मतलब क्या है कि देखिए यहाँ पे तो हमने देखा है ना कि अलग-अलग development गोल्स है, तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। जैसे एक गरीब किसान, गरीब मजदूर गांव का और एक पंजाब का किसान, इनके गोल अलग-अलग है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है, दोनों के अपने अलग है। बट कई बार आप देखिएगा तो एक आदमी का इंटरेस्ट दूसरे आदमी के इंटरेस्ट के बिल्कुल अपोजिट होगा। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं डॉक्टर्स की। डॉक्टर्स क्या चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा मरीज उनके पास हैं, पेशेंट ज़्यादा हो, ठीक है। आप खुद को एक पेशेंट के तौर पे देखिए तो आप क्या चाहेंगे कि आप ठीक हो, कभी डॉक्टर के पास नहीं जाना पड़े। आपका तो गोल यही है कि आप हेल्दी रहें। डॉक्टर का गोल क्या है कि ज़्यादा पेशेंट है। तो एक डॉक्टर का और एक पेशेंट का इंटरेस्ट क्या हो सकता है, अपोजिट हो सकता है, हो सकता है ना। वैसे ही आप और भी जगह देख सकते हैं। आपने एक इंडस्ट्रियलिस्ट के तौर पे देखिए खुद को, आप एक इंडस्ट्रियलिस्ट हैं तो आप क्या चाहेंगे कि आपके जो वर्कर हैं, जो काम करने वाले हैं, वो कम मजदूरी पे काम करने को तैयार हो, तभी आपका प्रॉफिट बढ़ेगा, आपका कॉस्ट घटेगा। आप एक वर्कर के तौर पे देखिए तो आपको क्या लगता है कि आप जितना काम कर रहे हैं उतने काम के लिए आपको ज़्यादा मजदूरी मिलनी चाहिए, बेहतर फैसिलिटीज़ मिलनी चाहिए। एक इंडस्ट्रियलिस्ट का और एक वर्कर का इंटरेस्ट क्या दिखाई दे रहा है, अपोजिट दिखाई दे रहा है। तो हम ये देखते हैं कि जैसे यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि development के मीनिंग अलग-अलग भी हो सकते हैं, development के मीनिंग बिल्कुल अपोजिट भी हो सकते हैं। यहाँ पे हमारे टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है, नर्मदा बचाओ आंदोलन का एग्जाम्पल दिया है, ठीक है। ये देखिए एक्चुअली क्या है ना कि नर्मदा नदी पे सरदार सरोवर डैम बनाया गया, ठीक है। सरदार सरोवर डैम को, ठीक है, जैसे हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी हो गया, इरिगेशन हो गया, और भी पर्पस को सर्व करने के लिए ये डैम ज़रूरी है। अब इसके बनाने से क्या हुआ कि इस रीजन में जो रहने वाले लोग हैं उन्होंने इसका विरोध किया कि इस डैम से उन्हें प्रॉब्लम होगी। एक तो वो उनको क्या किया जा रहा है, उनके ओरिजिनल जगह से डिस्प्लेस होना पड़ रहा है, साथ ही साथ ये क्लेम कर रहे हैं कि इनके जो कल्चरल लाइट्स हैं, जो इनका कल्चरल तरीका है जीने का, वो प्रभावित होगा, ठीक है। तो इन्होंने इसके विरोध में एक आंदोलन स्टार्ट किया है, कैंपेन चलाया है जिसका नाम है नर्मदा बचाओ आंदोलन। तो देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट का अपना रीज़न है कि ये डैम ज़रूरी है, ये प्रोजेक्ट ज़रूरी है देश की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए। इनका डिमांड भी अपनी जगह पे बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं कि development के जो गोल हैं वो क्या है, बिल्कुल अपोजिट है ना, देख सकते हैं। तो आप ये कह सकते हैं कि different person may have different goals of development, okay, और डिफरेंट पर्सन में है, different person may have opposite goals of development. अब हम लोग बात करते हैं नेशनल development की, ठीक है। देखिए नेशनल development क्या होते हैं, हम लोगों ने development को तो समझ लिया ना कि development में अपोजिट गोल भी हो सकते हैं, development में डिफरेंट गोल भी हो सकते हैं। development का मतलब ऑल राउंड ग्रोथ है। अब एक टर्म लेते हैं नेशनल development. नेशनल development को समझने की कोशिश करते हैं। एक कंट्री की वो एबिलिटी जो जिससे वो अपने यहाँ के लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव कर सके, ठीक है। Ability of a nation to improves, improves living standards, living standards of its citizen. एक कंट्री की वो योग्यता जिससे वो अपने यहाँ के सिटीजन्स के लिविंग स्टैंडर्ड्स को इम्प्रूव कर सके। अब ये लिविंग स्टैंडर्ड में हम क्या देखते हैं, इनकम। इनकम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करके, इंफ्रास्ट्रक्चर पे इन्वेस्ट करके, ठीक है। हेल्थ, हेल्थ कैसे कर सकते हैं, वहाँ हेल्थ की फैसिलिटी, मेडिकल फैसिलिटी, हॉस्पिटल ये प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। education, ठीक है, उसके बाद पब्लिक फैसिलिटीज़। तो यही सारे तरीके से तो एक जगह के लोगों का लाइफ स्टाइल इंप्रूव होगा। इंफ्रास्ट्रक्चर जिसको आप कह सकते हैं, पब्लिक, पब्लिक फैसिलिटी और इंफ्रास्ट्रक्चर। तो एक कंट्री जब अपने यहाँ के लोगों के लिविंग स्टैंडर्ड्स को इम्प्रूव करते हैं, ठीक है, वो क्या कहलाएगा, उस नेशन का development कहलाएगा। जब वहाँ के लोगों का ऑल राउंड ग्रोथ होगा, सोसाइटी का ग्रोथ होगा, तो वो क्या कहलाएगा, नेशनल development. क्लियर है। अब हम बात करेंगे कि किसी कंट्री के नेशनल development को कैसे कंपेयर करते हैं, how to compare different country और स्टेट्स।
ठीक है, development को जज करने के लिए, मेजर करने के लिए अलग-अलग कंट्री में भी कंपेयर होता है, कंपैरिजन होता है अलग। हम लोग इसको देखते हुए चलते हैं कि कैसे इसको मेजर किया जाता है। सबसे पहला टर्म हम लोग देखेंगे, देखिए एक टर्म लेके चलेंगे per capita income. Per capita income means एक कंट्री के जो सिटीजन है, एक कंट्री का जो टोटल इनकम है, अगर हम स्टेट का निकालेंगे तो स्टेट हो जाएगा, कंट्री का निकालेंगे तो कंट्री हो जाएगा, और वहाँ की जो टोटल पॉपुलेशन है इसका एवरेज निकालना, टोटल इनकम कितना है और टोटल पॉपुलेशन कितना है, तो इसका जो एवरेज होगा उसको हम क्या बोलेंगे, पर कैपिटा इनकम। जैसे मान लीजिए एक फैमिली में मंथली इनकम ट्वेंटी थाउजेंड है और उस फैमिली में फाइव मेंबर्स हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि पर मेंबर फोर थाउजेंड मंथली इनकम है, है ना। सो एक मेजरमेंट हम लोग क्या लेते हैं, पर कैपिटा इनकम। देखिए वर्ल्ड बैंक जो है, आप अपने पेज नंबर एट पे देख सकते हैं। पेज नंबर एट पे आप देखिए सबसे निचला paragraph, in world development reports brought out by the World Bank, this criterion is used in classifying country country with per capita income of US dollar twelve thousand, US dollar twelve thousand seven hundred thirty six. वैसे कंट्री जहाँ पे पर कैपिटा इनकम twelve thousand seven hundred thirty six है, वैसे कंट्री को रिच माना गया है। ठीक है, ये कंपैरिजन हुआ है, बेस ईयर है आपका ये टू थाउजेंड थर्टीन में। ओके, और पुअर किस कंट्री को मानेंगे, जहाँ पे पर कैपिटा इनकम आप देखेंगे one thousand forty five U S dollars या उससे कम है। ठीक है, twelve thousand seven hundred thirty six और मोर अगर है per capita income, then that country must be considered as a rich country. Okay, when the per capita income is one thousand forty five dollar और below, the country should be considered as a poor country. Okay, ये जो कंपैरिजन है ये टू थाउजेंड थर्टीन का है। आप टू थाउजेंड सेवनटीन में देखिए, टू थाउजेंड सेवनटीन के हिसाब से ये आपको दिखाई देगा, तो जो रिच कंट्री है वहाँ पे twelve thousand fifteen fifty six dollar अगर पर कैपिटा इनकम है तो वो रिच होगा। देखिए टू थाउजेंड थर्टीन थोड़ा पुराना हो गया ना, तो हम लोग थोड़ा सा अपडेटेड लेते हैं। टू थाउजेंड सेवनटीन में अगर किसी कंट्री का पर कैपिटा इनकम ट्वेल्व थाउजेंड फिफ्टी सिक्स है तो उसको रिच माना जाएगा, और वहीं अगर उसका इन पर कैपिटा इनकम nine hundred fifty U S dollar है तो उसको पुअर माना जाएगा। क्लियर है?
तो हम ये देखिए, अब ना इसी को हम लोग पर कैपिटा इनकम को एक बार जज करते हैं कि क्या पर कैपिटा इनकम एक सही तरीका है development को मेजर करने का, ठीक है। इज पर कैपिटा इनकम और एवरेज इनकम a suitable method to जज और टू कैलकुलेट development, ओके। तो देखिए, इसके जो विरोध वाले करने वाले होते हैं वो ये कहते हैं कि एवरेज इनकम एक सही तरीका नहीं है। एवरेज इनकम एक सही तरीका इसलिए नहीं है क्योंकि वो उस जगह का एक्चुअल फिगर नहीं दिखाते हैं, एक्चुअल कंडीशन नहीं शो करते हैं, ठीक है। जबकि जो इसके सपोर्ट में है वो ये कहते हैं कि ये एक तरीका सही तरीका है क्योंकि ये, ये एक अप्रॉक्स फिगर आपको बता देते हैं, ठीक है। जो इसके विरोध में है उसको सही नहीं मानते हैं क्योंकि एक्चुअल रिजल्ट आपको नहीं दिखाई देता है, एक्चुअल कंडीशन को ये नहीं रिप्रेजेंट करते हैं। जबकि इसके जो सपोर्ट करने वाले होते हैं वो ये कहते हैं कि ठीक है, ये किसी जगह का एक एवरेज आइडिया आपको प्रोवाइड करता है। हम ना एग्जाम्पल देखेंगे, हमारे टेक्स्ट बुक में एग्जाम्पल दिया हुआ है, एक टेबल है पेज नंबर 9 पे, आपको ये टेबल दिखाई दे रहा है। इस टेबल में देखिए आपको दो कंट्री का एग्जाम्पल दिया गया है जहाँ की पॉपुलेशन सिर्फ 5 है और दोनों कंट्री का टोटल इनकम आप देखेंगे तो 50,000 दिखाई देगा आपको, ठीक है। दोनों कंट्री की टोटल, टोटल इनकम 50,000 है, एवरेज इनकम और पर कैपिटा इनकम आप देखिएगा तो दोनों कंट्री में 5,000, 10,000 आएगा, ठीक है। लेकिन अब आप ये खुद से बहुत अच्छे से जज कर सकते हैं कि कौन से कंट्री की कंडीशन को आप सुटेबल कहेंगे या डेवलप्ड कहेंगे। एक कंट्री भी आपको दिखाई दे रहा है जहाँ पे एक आदमी के पास अड़तालीस हज़ार रुपये की इनकम है, बाकी जो और हैं पॉपुलेशन में उनके पास सिर्फ 500 की इनकम है। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि सारा इनकम एक आदमी के हाथ में है, यानी यहाँ पे इकोनॉमिक गैप बहुत ज़्यादा होगा। जबकि आप दूसरे कंट्री में देख रहे हैं तो वहाँ पे क्या है कि इकोनॉमिक गैप नहीं है, इकोनॉमिक बैलेंस आपको सोसाइटी में दिखाई दे रहा है और वहाँ पे भी एवरेज इनकम, वहाँ पे भी एवरेज इनकम 10,000 ही है। तो एवरेज इनकम इस कंडीशन में एक्चुअल एक्चुअल कंडीशन तो नहीं दिखाई दे रहा है, सोसाइटी में इतना बड़ा गैप है लेकिन एवरेज इनकम सबका 10,000 दिखाई दे रहा है। जिसकी इनकम 500 भी है उसका इनकम भी यहाँ पे 10,000 दिखाई दे रहा है। तो ये तरीका तो कम्प्लीटली गलत हो गया। लेकिन वही चीज़ आप देखते हैं कंट्री ए में तो वहाँ बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो इस आधार पे कह सकते हैं कि एवरेज इनकम एक मेजरमेंट है, लेकिन ये एग्जैक्ट मेजरमेंट नहीं हो सकता है। नीचे एक और पिक्चर दिया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं, country with no rich and no poor and country with rich and poor. ये क्या दिखा रहे हैं कि सोसाइटी में इकोनॉमिक गैप जब ज़्यादा होंगे तो सोशल गैप भी क्रिएट होंगे और एक कंट्री डेवलप, एक अच्छा कंट्री हम वहाँ मा-, उसको मानेंगे जहाँ पे इकोनॉमिक और सोशल गैप बहुत ज़्यादा नहीं हो। आप देख सकते हैं कि यहाँ जो रिसोर्स हैं वो सबको अवेलेबल है, पहले पिक्चर में, और दूसरे पिक्चर में देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा रिसोर्स एक आदमी के कंट्रोल में है, बाकी पॉपुलेशन के पास रिसोर्स कम है। देख रहे हैं ना आपकी चार चेयर पे एक आदमी लेटा हुआ है और दो चेयर पे चार आदमी बैठे हुए हैं, तो जो दो चेयर है वो लिमिटेड रिसोर्स हो गया। तो रिसोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन, रिसोर्स पे कंट्रोल फेयरली होना चाहिए, रिसोर्स के एडवांटेज फेयरली होना चाहिए। हम लोगों ने जियोग्राफी में भी पढ़ा है ना इस चैप्टर को, रिसोर्स प्लानिंग पढ़ा है, सस्टेनेबल development पढ़ा है, तो वहाँ पे भी तो यही चीज़ देखे कि रिसोर्स का development ऐसे होना चाहिए, development इस तरीके से होना चाहिए कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ रिसोर्सेज नहीं होना चाहिए, एक आदमी या कुछ आदमी के हाथ में सारा प्रॉफिट नहीं होना चाहिए, बल्कि सोसाइटी के हर एक मेंबर को इसका एडवांटेज मिलना चाहिए। तो ये चीज़ आप समझ सकते हैं यहाँ पे। गुड। अब चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग थोड़ा सा और आगे आते हैं। तो ये समझ में आ गया कि चलिए इन, इनकम एक क्राइटेरिया है development को मेजर करने का। इनकम के अलावे सिर्फ इनकम ही एकमात्र क्राइटेरिया नहीं है, there are some other important criteria to measure development. आपके टेक्स्ट बुक में एक एग्जाम्पल मिलेगा आपको, इनकम एंड अदर क्राइटेरिया, ये टॉपिक दिखाई दे रहा है ना आपको। यहाँ पे देखिए तीन स्टेट दिए गए हैं, महाराष्ट्र, केरला और बिहार। ठीक है, तीन स्टेट के आपको एक टेबल 1.3 में देखिए तो पर कैपिटा इनकम के हिसाब से कंपैरिजन किया गया है। Per capita income in 2012-13। Maharashtra की आप देख रहे हैं इनकम कितनी है, वन लाख फोर थाउजेंड, केरला की एटी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड और बिहार की 27,200। तो on the ground of income Bihar is the least developed state while Maharashtra is the most developed state. ठीक है, तो पर कैपिटा इनकम के आधार पे महाराष्ट्र यहाँ लीड कर रहा है। लेकिन आप जब टेबल 1.4 में देखते हैं तो वहाँ पे इनकम के अलावे हम लोग और क्राइटेरिया लेके चल रहे हैं। सबसे पहले देख रहे हैं infant mortality ratio. Infant mortality ratio को शॉर्ट में आई एम आर कहते हैं। आई एम आर को आप डिफाइन कर सकते हैं कि I M R indicates the number of children that die before the age of 1 year as a proportion of 100 live children born in a particular year. 1000 होते हैं यहाँ पे। ठीक है, देखिए एक साल में आप मान के चलिए कि 1000 बच्चे पैदा हुए हैं, लाइव बर्थ 1000 है। ठीक है, उसमें से कितने बच्चे ऐसे हैं जो एक साल तक, एक साल कंप्लीट करने से पहले मर जाते हैं, उसको बोलते हैं I M R, infant mortality ratio. जैसे आप एग्जांपल लीजिए, 1000 बच्चे पैदा हुए और 70 बच्चे ऐसे हैं जो एक साल पूरा करने से पहले मर गए, तो रेशियो आपको क्या दिखाई दे रहा है, रेशियो क्या दिखाई दे रहा है कि हर हंड्रेड पे सात बच्चे मर जा रहे हैं, ठीक है। आईएमआर का ज़्यादा होना, इसका मतलब क्या होगा कि हेल्थ फैसिलिटी वहाँ पे कम है या फिर लोगों की इनकम कम है, लोग जो लेडी हैं, जो प्रेग्नेंट लेडी हैं, उनको अच्छे से न्यूट्रिशियस एलिमेंट नहीं मिल पा रहा है, हेल्थ केयर फैसिलिटी कम है, गरीबी ज़्यादा है, ठीक है। आईएमआर का कम होना ये दिखाएगा कि गवर्नमेंट की तरफ से हेल्थ फैसिलिटी काफ़ी ज़्यादा है, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड काफ़ी अच्छा है, एजुकेटेड लोग हैं, जो प्रेग्नेंट लेडी है उसको न्यूट्रिशियस एलिमेंट मिल पा रहे हैं, ठीक है। आईएमआर का मतलब एक हज़ार लाइव बर्थ पे एक साल से पहले टोटल नंबर ऑफ डेथ, ठीक है। तो इसके आधार पे आप देखिएगा, आईएमआर अगर देखिएगा तो महाराष्ट्र में 25 है, केरला में 12 है, बिहार में फिर से बहुत ज़्यादा है 43 है। तो इस ग्राउंड पे सबसे लिस्ट डेवलप कौन है? बिहार है। लेकिन केरला की कंडीशन आप देखिएगा तो केरला जो जो पर कैपिटा इनकम में महाराष्ट्र से पीछे है, वो इस हेल्थ फैसिलिटी में आईएमआर के हिसाब से महाराष्ट्र से बहुत अच्छे कंडीशन में है। वही आप लिटरेसी रेट को देखिए, लिटरेसी रेट क्या होते हैं? आईएमआर समझ चुके हैं ना। लिटरेसी रेट का मतलब होता है एक पॉपुलेशन में वैसे पॉपुलेशन का वो हिस्सा जो किसी लैंग्वेज को लिख सके, रीड, राइट एंड अंडरस्टैंड, ठीक है, रीड राइट एंड अंडरस्टैंड। एक किसी लैंग्वेज को पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, उसको समझ सकते हैं, अपने आप को एक लैंग्वेज में एक्सप्रेस कर सकते हैं और साथ ही साथ कुछ सिंपल अरिथमेटिक कैलकुलेशन भी कर सकते हैं, छोटे-मोटे हिसाब बना सकते हैं, उनको आप लिटरेट कह सकते हैं, उनको लिटरेट कहते हैं, ठीक है। सिंपल अरिथमेटिक कैलकुलेशंस, क्लियर है। सो लिटरेसी रेट हम क्या देखते हैं? Literacy rate means number of people above 7 years who can read, write and understand and make some simple calculation, simple arithmetic calculation. India में आप देखिएगा तो इंडिया का लिटरेसी रेट कितना है? इंडिया का लिटरेसी रेट 64% है। सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट आपको मिलता है केरला में और सबसे कम लिटरेसी रेट आपको दिखाई दे रहा है बिहार में। लिटरेसी रेट देख रहे हैं ना, महाराष्ट्र का 82% है, केरला का 94% है और बिहार का 62% है। ओवरऑल इंडिया का 64% है। तो लिटरेसी रेट के हिसाब से केरला फिर से सबसे बेस्ट कंडीशन माना जाएगा। केरला को हम सबसे ज़्यादा डेवलप कह सकते हैं इन तीनों स्टेट में। महाराष्ट्र जो इनकम के आधार पे केरला से डेवलप्ड है, वो आईएमआर और लिटरेसी रेट के आधार पे केरला से कम डेवलप्ड माना जाएगा। वही सेम चीज़ आप देखिए तो नेट अटेंडेंस रेशियो, ठीक है, नेट अटेंडेंस रेशियो को भी समझ लीजिए कि net attendance ratio is the total number of children of age group 14 and 15 years attending school as a percentage of total number of children of the same age group. देखिए 14 से 15 साल के जो टोटल पॉपुलेशन में बच्चे हैं, ठीक है, इस एज ग्रुप के जो पॉपुलेशन के टोटल बच्चे हैं उसमें से कितने बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल में रजिस्टर्ड हैं, जिनका स्कूल में एडमिशन है, जो स्कूल अटेंड कर रहे हैं। बात समझ में आ रही है? The total number of children of age group 14 to 15 years, okay, the total number of children और out of that number how much percentage of the total population is attending school, that is called national, that is called net attendance ratio. ठीक है, तो नेट अटेंडेंस रेशियो में आप देखिएगा तो फिर से केरला यहाँ पे सबसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है। केरला में 78 है और महाराष्ट्र में 64 है। तो इन दोनों टेबल के आधार पे हम ये तो कह सकते हैं ना कि इनकम में बेशक महाराष्ट्र काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, पर कैपिटा इनकम महाराष्ट्र की ज़्यादा है, लेकिन इन development के और जो क्राइटेरिया है उसमें केरला महाराष्ट्र से बेटर कंडीशन में है। तो अगर हम वैसे बात करें तो हम केरला को महाराष्ट्र से ज़्यादा डेवलप्ड कह सकते हैं। ओके, ठीक है ना। अब देखिए हम लोग उसके अलावे चलते हैं और दूसरे फैक्टर्स को भी देखते हुए चलते हैं। अब तक हम लोगों ने development के मीनिंग को समझा है, development, नेशनल development को समझा, पर कैपिटा इनकम को समझा, आईएमआर समझ लिया, लिटरेसी रेट समझ लिया। ओके, अब हम लोग समझेंगे पब्लिक फैसिलिटीज़। देखिए हम लोगों ने स्टार्टिंग में बात किया है ना कि development को हम लोग दो तरीके से लेकर चलेंगे, एक इंडिविजुअल तरीका होगा एक और एक क्या होगा नेशनल लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे और नेशनल लेवल पे। इंडिविजुअल लेवल पे जो आपके एम्बिशन है, आपका एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनना, आपका एक यूपीएससी एग्जाम क्रैक करके एक सिविल सर्वेंट बनना, आपका लीडर बनना, आपको बिजनेस में ग्रो करना, हमारे इंडिविजुअल एम्बिशन हो सकते हैं अलग-अलग। आप इंडिविजुअली कितना भी डेवलप हो जाइए, आप जिस सोसाइटी में रहते हैं वहाँ आपको और सर्विस भी चाहिए ना। आप बहुत ज़्यादा आप डेवलप हो गए, अपने लिए रोड नहीं बनवा सकते। अब हर कोई अंबानी, टाटा और बिरला तो है नहीं, ठीक है, हम नॉर्मल बात कर रहे हैं। आपने बिजनेस किया, पढ़ाई करके अच्छी जॉब मिल गई, तो क्या आप अपने लिए खुद से रोड बनवा सकते हैं, रेल चलवा सकते हैं, हॉस्पिटल खुलवा सकते हैं? इसलिए हॉस्पिटल तो खुलवा सकते हैं, बहुत लोग खुलवा, खोलते हैं, मिल के खोल लेते हैं हॉस्पिटल, मान लेते हैं। क्या आप अपने लिए क्लीन एयर श्योर कर सकते हैं कि आपको साफ़ सुथरा हवा मिले, इन्वायरमेंट आपका प्योर हो, प्योर इन्वायरमेंट, देखिए, ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो जिसके लिए हम लोग गवर्नमेंट पे डिपेंड करते हैं, गवर्नमेंट पे पूरी तरीके से निर्भर हैं, वो पब्लिक सर्विसेज में आ जाएंगे। ठीक है, हम अपने हिसाब से जो पैसे कमाते हैं तो पैसा के अलावे और भी सारी चीज़ें हैं जो हम अपने इनकम से उसको फुलफिल नहीं कर सकते हैं। ठीक है, money in your pocket can not buy all the goods and services that may you need to live well, such as po-, pollution free environment, such as infrastructure. Okay, services provided by the government to its citizen, for example healthcare, water supply, infrastructure, etc. तो पब्लिक, पब्लिक फैसिलिटी के लिए हम किस पे डिपेंड होते हैं? गवर्नमेंट पे। अब ये पब्लिक फैसिलिटी की कंडीशन कैसी है ये बताती है कि एक सोसाइटी या एक कंट्री डेवलप्ड है या नहीं है। ठीक है, पब्लिक फैसिलिटी के आधार पर देख सकते हैं आप कि एक कंट्री डेवलप्ड है या अनडेवलप्ड है। ठीक है, हम लोग अब उसी को कवर करते हुए चलते हैं। यहाँ पे आपके पास ना एक्टिविटी एक देखिएगा। ठीक है, जैसे हम लोगों ने पीछे क्या देखा है, केरला का एग्जाम्पल लिया कि केरला में आईएमआर बहुत कम है, केरला में लिटरेसी रेट काफ़ी अच्छा है, केरला में नेट अटेंडेंस रेशियो काफ़ी अच्छा है, तो उसके हिसाब से केरला डेवलप्ड कंडीशन है। उसी के आधार पे आप यहाँ एक टेबल देखिएगा, टेबल नंबर 1.5। यहाँ पे educational achievement of rural population of Uttar Pradesh का एक टेबल आपको दिया गया है। उसमें मेल और फीमेल का लिटरेसी रेट आपको दिया गया है, आप उसको अच्छे से देख सकते हैं। एक और आपको एक्टिविटी दिया हुआ है, एक्टिविटी 3। इसमें एक इम्पॉर्टेंट टर्म है BMI, body mass index. क्या बोलते हैं इसको? शॉर्ट में बोलते हैं बीएमआई। फुल फॉर्म क्या होता है इसका? Body mass index. Body mass index को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं? तो body mass index is a ratio of total weight and height in metre and the squares of height in metres. ठीक है, किसी आदमी का टोटल वेट, टोटल वेट कितना है वो केजी में लेंगे। ठीक है, और उसकी हाइट कितनी है, उसकी हाइट हम लोग लेंगे, उसकी हाइट कितने हैं मीटर में लेंगे, हाइट इन मीटर का स्क्वायर। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब अगर ये बीएमआई आपका रिजल्ट अगर 18.5 से कम आता है तो इसका मतलब है कि आप अंडर नॉरिश्ड हैं, लेस देन 18.5। ठीक है, तो क्या होगा, अंडर नॉरिश्ड। और अगर यही बीएमआई का ये रिजल्ट अगर 25 से लेस है, 25 से ज़्यादा है, ठीक है, तो क्या हो गया, अब वो ओवरवेट है। ठीक है, इसके बीच में है तो हम क्या मानेंगे कि एवरेज हेल्थ है, सही हेल्थ कंडीशन माना जाएगा। क्लियर है। तो बीएमआई क्या दिखाता है कि उस आदमी का जो लाइफ है वो कैसा है, अच्छा खाना मिल रहा है उसको या नहीं, उसका लाइफ स्टाइल कैसा है, कहीं ना कहीं ये आपके हेल्थ कंडीशन को दिखा रहा है। एक और टर्म हम लोग लेके चलते हैं, life expectancy ratio. Life expectancy ratio कहने का मतलब है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, expected life span of a person, expected life span of a person living in a particular area, living in an area कह लीजिए। देखिए इसको हम कह सकते हैं कि कोई आदमी किसी खास माहौल में किसी खास जगह पे पैदा हुआ है, तो उस जगह की जो कंडीशन है उस कंडीशन में उस आदमी के जीने की संभावना कितनी है। इसमें बहुत सारी चीज़ें इंक्लूड है, वहाँ का इन्वायरमेंटल कंडीशन कैसा है, उस आदमी की इनकम इनकम लेवल कैसी है, उस आदमी वहाँ के फैसिलिटीज़ कैसे हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए कोई आदमी जी रहा है, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि गांव का माहौल काफ़ी प्योर है, पहले के लोग काफ़ी ज़्यादा दिन जीते थे क्योंकि वो अच्छा खाना खाते थे, लाइफ स्टाइल उनका काफ़ी ओरिजिनल था, हार्ड वर्किंग थे, वो बीमार कम पड़ते थे। अब आप देखते हैं कि स्ट्रेस ज़्यादा है, खाना काफ़ी वो नेचुरल खा नहीं पा रहे हैं, शोर शराबा ज़्यादा है, पहले वाला कंडीशन प्योर नहीं है, पानी प्योर नहीं है, तो बीमारियां ज़्यादा हो गई है, तो आज के कंडीशन में कम जीते हैं। आप लोग बहुत बार बात सुनते होंगे तो लोग आपस में कहते हैं कि इस कंडीशन में हम लोग ज़्यादा कहाँ जीने वाले हैं, इतना दिन ही जीना है। तो वो क्या मेजर कर रहे हैं कि जो कंडीशन है वहाँ की, चाहे वो नेचुरल कंडीशन हो, सोशल कंडीशन हो, जो भी कंडीशन है उस कंडीशन में कितने दिन तक आप जी सकते हैं। ठीक है, ये कहलाएगा लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो। अगर लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो हाई है, इसका मतलब है कि वो वो जगह रहने के लायक है, वहाँ की कंडीशन अच्छी है, वहाँ के फैक्टर्स ऑफ लिविंग काफ़ी अच्छे हैं। ठीक है ना। So life expectancy ratio is expected life span of a person born in a particular place. Okay, it depends upon healthcare service, environment, education, lifestyle, income, etc. देखिए लाइफ स्टाइल, कोई आदमी रेगुलरली स्मोक कर रहे हैं, ड्रिंक कर रहे हैं, तो उनके चांस ज़्यादा हैं कि बीमारी होगी उनको, कम दिन जिएंगे। कोई कसरत कर रहा है, नेचुरली वो काफ़ी फिट रहते हैं, तो उनके चांस ज़्यादा हैं। ठीक है, तो ये एक फैक्टर नहीं है, बहुत सारे फैक्टर पे डिपेंड करते हैं। ठीक है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो को हम लोग समझ सकते हैं। उसके बाद हम लोग समझेंगे ह्यूमन development इंडेक्स, HDI। क्या होता है HDI और ह्यूमन development इंडेक्स।
Human development index. Okay, human development index को आप कैसे समझ सकते हैं? इस a combined index of life expectancy, education and per capita income. इसमें हम क्या-क्या देखते हैं? लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो, ठीक है, per capita income, life expectancy ratio, per capita income और उसके अलावे लिटरेसी रेट और education, ठीक है, education, इन सबको मिला के क्या बना है? Human development index. ये एक्चुअली क्या होता है कि ये पूरी दुनिया के जो भी कंट्रीज हैं उनके बीच में कंपेयर किया जाता है कि किसकी कंडीशन इन सब के आधार पे कैसी है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं पेज नंबर थर्टीन पे, पेज नंबर थर्टीन पे आपको दिखाई दे रहा है ह्यूमन development रिपोर्ट। ये यूनाइटेड नेशन का development प्रोग्राम है, यूएनडीपी, ये इश्यू करती है, ठीक है। पीछे हमने देखा है ना एवरेज इनकम, तो वर्ल्ड बैंक जो है ना वो पूरी दुनिया में जो डेवलप्ड कंट्री और अंडर डेवलप्ड कंट्री है उनका जो कंपैरिजन है वो इनकम के आधार पे करती है। क्वेश्चन आता है ये टेक्स्ट बुक में कि what are the difference in measuring development by World Bank और यूनाइटेड नेशन development प्रोग्राम और यूएनडीपी। तो वर्ल्ड बैंक सिर्फ और सिर्फ इनकम के मेजर पे करता है। हम लोगों ने पीछे देखा है कि अगर इनकम 12,736, अगर इनकम 12,736 यूएस डॉलर है पर कैपिटा इनकम तो वह कंट्री रिच है। अगर 1045 यूएस डॉलर है या उससे कम है तो कंट्री पुअर है। लेकिन United Nation Development Programme per capita income को नहीं मेजर करती है, ये लेती है life expectancy ratio, per capita income, education और बहुत सारे अलग-अलग फैक्टर्स को लेती है, ठीक है। टेबल आप 1.6 देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है तो चार कंट्री लिए गए हैं, Sri Lanka, India, Myanmar, Pakistan, Nepal, Bangladesh. Total sorry छः कंट्री है। छः कंट्री में देखिए आप तो gross national income, life expectancy at birth, literacy rate और एच डी आई रैंक, यानी gross national income, life expectancy और लिटरेसी रेट के आधार पे उनका ह्यूमन development इंडेक्स में कौन सा पोजीशन है, कौन सा रैंक है, वो देखा गया है। आप देखिएगा कि इंडिया की कंडीशन, इंडिया की कंडीशन देखिएगा तो इ-, इनकम के आधार पे म्यांमार, पाकिस्तान, नेपाल या बांग्लादेश से ऊपर है, श्रीलंका से नीचे है, ठीक है। इंडिया में आप देखिएगा तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो के आधार पे इंडिया की कंडीशन और कंट्री से और कंट्री के कंपैरिजन में क्या है, बहुत अच्छा नहीं कहा जा सकता है। लिटरेसी रेट में देखिएगा तो श्रीलंका की कंडीशन इंडिया से बहुत ज़्यादा है, ठीक है। हम लोगों ने क्या पढ़ा है, पावर शेयरिंग वाले चैप्टर में पढ़ा है कि श्रीलंका में कॉन्फ्लिक्ट्स ज़्यादा थे, बहुत लोग मारे गए। श्रीलंका का सोशल कंडीशन वहाँ पे ख़राब है, लेकिन और फैक्टर्स पे आप देख रहे हैं तो श्रीलंका इंडिया से बेटर परफॉर्म कर रहा है, कर रहा है ना। कुछ जगह पे आप देख रहे हैं, आप देखिए एच डी आई रैंक में, तो एच डी आई रैंक में श्रीलंका 73 पे है, इंडिया कितना पे है, 135 पे। और, और आप देखिएगा तो श्रीलंका इंडिया से बहुत ज़्यादा आगे है, ठीक है ना। श्रीलंका लगभग इंडिया से क-, बहुत ज़्यादा आगे है। तो इसका ये मतलब हुआ कि श्रीलंका में और जो फैक्टर्स हैं उसमें इंडिया से वो डेवलप्ड कहा जा सकता है, कहा जा सकता है ना। ये जो देखिए नोट्स आप देखते हुए चलिए, H D I stands for human development index, H D I ranks in in above table are out of 187 country. ये जो टेबल हम लोग देख रहे हैं ये 187 कंट्रीज के रैंकिंग को दिखाता है, उसमें हम लोग 135 पोजीशन पे है। तो सोच सकते हैं कि कितनी ख़राब कंडीशन है। ये एक डिजायर्ड कंडीशन नहीं है। इस आधार पे हम लोग क्या है, काफ़ी कम डेवलप्ड, अभी हम लोगों को बहुत डेवलप होना है। जो development में हम लोग एक्सपेक्टेड कंडीशन चाहते हैं, एक्सपेक्ट, एक्सपेक्टेड जो पोजीशन है उससे बहुत पीछे हैं हम लोग, ठीक है। आप ना 2019 का देख लीजिए, 2019 में जो एच डी आई इंडेक्स है वो टोटल 189 कंट्रीज को मेजर करते हुए किया गया। 189 का कंपैरिजन है, इसमें हमारे इंडिया का जो रैंक है दैट इज़ 129, ठीक है। आ रही है बात समझ में? वर्ल्ड बैंक और यूएनडीपी के मेजरमेंट में क्या डिफरेंस है ये भी समझ चुके हैं कि वर्ल्ड बैंक इनकम को देख के चलता है और यूनाइटेड नेशन development प्रोग्राम जो है वो ह्यूमन डेवलप इंडेक्स में लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेशियो, उसके बाद education देखता है, पर कैपिटा इनकम देखता है। तो इसका क्या है, इसका क्वांटिटेटिव क्वांटिटेटिव मेजरमेंट है और यूएनडीपी का क्या है, क्वालिटेटिव मेजरमेंट है। और आपके उसके बाद जो आपका सबसे लास्ट टॉपिक है वो आप देखते हैं तो वो है आपका sustainability of development. Sustainability of development हम लोगों ने अपने जियोग्राफी में भी समझा है, समझा था ना सस्टेनेबल development. वहाँ पे क्या समझा हम लोगों ने कि जो रिसोर्स है उसका प्रॉपर यूज होना चाहिए, उसका यूज इस तरीके से होना चाहिए कि फ्यूचर में भी उसका प्रेजेंस इंश्योर किया जा सके, उस रिसोर्स के जो एक्सप्लॉयटेशन हो उसका बेनिफिट, उस development का बेनिफिट सोसाइटी के हर मेंबर को होना चाहिए, तब जाके वो सस्टेनेबल development हो। development इस स्पीड से होना चाहिए कि आपके रिसोर्स के स्टॉक इंश्योर हो सके, इन्वायरमेंट का भी इन्वायरमेंट का भी प्रोटेक्शन किया जा सके, सोसाइटी के जो गैप हैं वो रिड्यूस किया जा सके, हर लेवल को इम्प्रूव किया जा सके, ओवरऑल development. यही सस्टेनेबल development था ना।
ठीक है, यहाँ आपको दो एग्जाम्पल दिए गए हैं। एक एग्जाम्पल है आपका कि इंडिया में जो ग्राउंड वाटर है वो कुछ रीजन्स में काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हो रहे हैं, तो वहाँ पे क्या है, जो ड्रिंकिंग वाटर है उसकी स्कारसिटी होगी, लोगों के सामने पीने के पानी की किल्लत होगी। और एक आपको एग्जाम्पल दिया गया है नेचुरल रिसोर्स के एग्जॉशन के, नेचुरल, नेचुरल रिसोर्स के एक्सप्लॉयटेशन के। तो हम लोग सिंपली ये कह सकते हैं कि सस्टेनेबल development का मतलब ही होता है कि हम रिसोर्स को इनडिस्क्रिमिनेट तरीके से यूज नहीं करें, प्रॉपर यूज करें, रिसोर्स के अल्टरनेटिव मेथड्स ढूंढे, अल्टरनेटिव रिसोर्स को ढूंढे, जो कन्वेंशनल रिसोर्स है उसके यूज को लिमिट, लिमिट कर सके, लिमिटेड यूज हो उसका। ठीक है, तो ये चैप्टर देखिए, थोड़ा सा वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, 40 मिनट के आसपास का वीडियो हो गया है, बट इस चैप्टर में जो भी इंपॉर्टेंट टर्म्स है हम लोगों ने उसको सक्सेसफुली कर लिया है। मैं उम्मीद करता हूं कि अब आप सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स को समझ सकते हैं और अब आपका जो development का आइडिया है वो काफ़ी हद तक क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे अपने प्रॉब्लम को शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे और अपने व्यूज आप कमेंट में भी शेयर कर सकते हैं। Thanks for your support, have a nice day.